चाणक्य नीति को अच्छी तरह से समझने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखना आवश्यक है, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमेशा घातक होता है। आइए सुनते हैं चाणक्य नीति। मैंने आजमा लिया है सबको, अब मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग चप्पल की तरह होते हैं, साथ तो देते हैं, लेकिन पीछे से कीचड़ उछालते रहते हैं। ये दुनिया बहुत मतलबी है, यहाँ कद्र उसकी नहीं होती जो सच में रिश्ते निभाता है, बल्कि कदर सिर्फ़ उसी की होती है जो सबसे ज़्यादा दिखावा करता है। मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं है, गलती मेरी ही थी जो मैंने इतना भरोसा किया। जो इंसान जितना अच्छा होता है, वो इंसान उतना ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। कितना नादान है मेरा दिल, ये उनके लिए परेशान रहता है जिनके लिए हम कुछ भी नहीं हैं। किसी के लिए अगर हर वक्त हाजिर रहोगे तो लोग आपको अच्छा नहीं, फालतू समझने लगेंगे। ज़िंदगी में सबसे मुश्किल वक्त वो नहीं है जब आपको कोई नहीं समझता है, बल्कि वो होता है जब आप खुद को नहीं समझते हैं। कुछ लोग ज़ाहिर नहीं करते, लेकिन प्रवाह बहुत करते हैं। मतलब का वज़न बहुत भारी होता है। जब मतलब निकल जाता है तो रिश्ते बहुत हल्के हो जाते हैं। ज़िंदगी में कभी ठोकर लगे तो लौट कर मत आना। तुम्हें आज़ाद किया है, माफ़ नहीं किया। वहाँ कभी नाराज़ मत होना जहाँ आपको खुद ही बताना पड़े कि आप नाराज़ हो। जो इंसान हर वक्त सबकी खुशी चाहता है, सबके बारे में अच्छा सोचता है, सबकी कदर करता है, अक्सर वही इंसान ज़िंदगी में हमेशा अकेला रह जाता है। घमंड के लिए नहीं, लेकिन कभी कभी ज़िंदगी में आत्मसम्मान के लिए भी लोगों का साथ छोड़ना पड़ता है। अक्सर ज़िंदगी में सबके पीछे भागने में, सबकी परवाह करने के चक्कर में हम हमेशा पीछे रह जाते हैं। आप थोड़ा भरोसा वक्त पर भी किया करो, क्योंकि ये अच्छे से अच्छे चेहरे को एक दिन बेनकाब कर देता है। दुआ में याद करने के जमाने चले गए, आजकल तो लोग चुगलियों में याद रखते हैं। इंसान के गुरूर की औकात बस इतनी है कि ना पहली बार खुद नहा पाता है और ना आखिरी बार खुद नहा सकता है। सवाल अहंकार का नहीं, इज़्ज़त का है। कोई अगर लहजा बदले तो हम रास्ता ही बदल देते हैं। जो लोग अपनी ज़िंदगी में खुद कुछ अच्छा नहीं कर पाते, वो अक्सर दूसरों की बुराई करके खुद खुश होते रहते हैं। असली गलती वही है जिसमें हम कुछ सीख नहीं पाते। रिश्ते थोड़ा ध्यान से बनाना, क्योंकि यहाँ दिखावे वाले ज़्यादा हैं और निभाने वाले बहुत ही कम। कुछ लोगों के लिए आप कभी अच्छे नहीं बन पाओगे, चाहे आप उनके लिए कितना भी अच्छा क्यों ना कर लो। उनकी नज़रों में आप हमेशा फालतू ही रहोगे। आज के आज के जमाने में शरीफ सिर्फ़ वही लोग हैं जिनकी हरकतें कोई नहीं जानता।
वक्त इंसान को सफल नहीं बनाता, बल्कि समय का सही इस्तेमाल इंसान को सफल बनाता है। जो लोग ये जान चुके हैं कि किसी से कोई उम्मीद नहीं करनी चाहिए और किसी को भी अपना नहीं समझना चाहिए। किसी और को क्या बुरा समझना, बुरे तो हम हैं जो हर किसी को अच्छा समझ लेते हैं। अब हम सिर्फ़ खुद को अच्छा मानते हैं जनाब, क्योंकि इस दुनिया को अब हम अच्छी तरह जानते हैं। जब ज़िंदगी में टाइम देखने का भी टाइम ना मिले, तब समझ लेना कि आप कुछ बड़ा काम कर रहे हो। आजकल दिल के साफ़ लड़के चेहरे के खूबसूरत लड़कों से हार जाते हैं। जो वक्त आपके पास बचा है, उसे संभाल कर इस्तेमाल कीजिए। क्योंकि जो वक्त आप खो चुके हैं, वो अब कभी लौट कर नहीं आएगा। सच बोलने के लिए कोई तैयारी नहीं करनी पड़ती, क्योंकि सच हमेशा दिल से निकलता है। कोई भी रिश्ता एक तरफ़ की हिस्सेदारी से नहीं, बल्कि दोनों तरफ़ की भागीदारी से चलता है। रिश्ता चाहे जो भी हो, मज़बूत होना चाहिए, मजबूर नहीं। दर्द की भी अपनी एक अदा है, वो भी बर्दाश्त करने वालों पर ही फिदा है। आजकल कुछ रिश्तों को निभाने के लिए लोग पूरी ईमानदारी से बेईमानी करते हैं। उम्र का ताल्लुक सालों से नहीं होता। कई बार इंसान भरी जवानी में भी सदियों पुराना हो जाता है। आजकल कंपटीशन इतना बढ़ गया है कि किसी को अगर अपना दुख बताओगे तो वो आपसे ज़्यादा अपना दुख रोने लगता है। जिन्होंने आपका समय पर साथ दिया है, उन रिश्तों की कदर समय से भी ज़्यादा करनी चाहिए। ज़िंदगी में अहमियत सिर्फ़ उसी को देना जिसे तुम्हारी असली कीमत पता हो। रिश्तों के बदलने पर क्या रोना, समय तो आपकी शक्ल तक बदल देता है। ये बात समझने में पूरी उम्र लग गई कि बेगुनाह होना भी आजकल एक गुनाह बन गया है। राह कोई भी हो, पकड़ कर चलिए। अगर कदम सच्चे हैं तो अकड़ कर चलिए। न जाने कौन सी शिकायतों का हम शिकार हो गए। जितना दिल साफ़ रखा, उतना ही गुनहगार हो गए। दूरियों में ही परखे जाते हैं रिश्ते। आँखों के सामने तो सभी वफादार होते हैं। आप लोगों को इसलिए बुरे नहीं लगते क्योंकि आप बुरे हैं। किसी जमाने में एक दूसरे के पाँव, किसी जमाने में एक दूसरे के पाँव से कांटे निकाले जाते थे और आजकल एक दूसरे की राह में कांटे बिछाए जाते हैं। ज़िंदगी में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी कमी कोई पूरी नहीं कर सकता। आप जितनी उम्मीदें कम रखोगे, ज़िंदगी में दर्द भी उतना ही कम मिलेगा। अक्सर इंसान गलत नहीं होता, बस गलत लोगों के बीच में फंस जाता है।
अब वो जमाना नहीं रहा जब रिश्ते निभाने के लिए लोग अपनी खुशियाँ तक कुर्बान कर देते थे। डरने वालों को ही लोग डराते हैं, आप थोड़ी हिम्मत दिखाओगे तो अच्छे अच्छे सर झुकाते हैं। जो इंसान हमेशा दूसरों का साथ देता है, अक्सर अपने बुरे वक्त में वो अकेला रह जाता है। जो वफादार होते हैं, वो हर किसी के दीवाने नहीं होते। कई बार आपकी गलती नहीं होती, फिर भी लोग आपके दुश्मन बन जाते हैं आपके हुनर और गुणों के कारण। अर्जुन ने कर्ण का कुछ नहीं बिगाड़ा था, फिर भी कर्ण अर्जुन का दुश्मन बना। धोखा कभी नहीं मरता, आज आपको किसी ने दिया है, कल उसे कोई और देगा। जब मन भर जाता है ना तो सबसे बेहतर भी बेकार लगने लगता है। इतने भी वफादार मत बनिए कि लोग आपको गुलाम समझने लग जाएँ। जब लोग रास्ता अलग करने का फैसला कर लेते हैं तो वो सबसे पहले बात करना बंद कर देते हैं। ज़िंदगी जिनको खुशी नहीं देती, उनको तजुर्बे बहुत देती है। मुझे भी शामिल करो गुनाहगारों की महफिल में, मैं भी कातिल हूँ क्योंकि मैंने अपनी ख्वाहिशों को मारा है। किसी की हँसी भी झूठी हो सकती है, इसलिए इंसानों को सिर्फ़ देखना नहीं, समझना भी ज़रूरी है। कलयुग में किसी को शरीफ समझने की गलती बिल्कुल मत करना जनाब। समझदार इंसान का दिमाग चलता है और ना समझ इंसान की ज़ुबान चलती है। तुमसे मिलकर ये समझ आया मुझे कि झूठे लोग भी लाजवाब होते हैं। ज़िंदगी में बिना ठोकर लगे इंसान को अच्छा और बुरा समझ ही नहीं आता। किसी से बदला लेने में अपना समय बर्बाद मत करो, क्योंकि जो आपको चोट पहुंचाते हैं, वो अपने कर्मों का सामना एक दिन खुद करेंगे। ज़िंदगी तो सबके पास है, पर यहाँ हर कोई ज़िंदा कहाँ है? ए किस्मत, बस इतना बता दे, तुम सबको आजमाती हो या सिर्फ़ मुझसे ही दुश्मनी है? मैं लोगों के झूठ का मान रख लेता हूँ और वो समझते हैं कि मुझे बेवकूफ़ बना दिया। ज़रूरत से ज़्यादा सोचना इंसान की सारी खुशियाँ छीन लेता है। गिरगिट जैसा रंग बदलता है और सांप जैसा डसता है, कुछ इंसानों के अंदर भी एक चिड़िया घर बसता है। चालाक लोग भोले भाले लोगों को चने के झाड़ पर चढ़ाकर लूट लेते हैं। इसलिए हमेशा याद रखना, मीठी ज़ुबान के पीछे मतलब के सागर बहते हैं। आपको डुबाने के लिए दुनिया में ऐसे लोग भी बैठे होंगे जिन्हें तैरना आपने खुद सिखाया होगा। दुनिया हमेशा उनका ही हाल पूछती है जिनके हालात पहले से ही ठीक हों। लौटते सिर्फ़ वही लोग हैं जो रूठ कर चले जाते हैं, टूट कर जाने वाला कभी लौट कर नहीं आता।